इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Azamdeal Parijat फूल को हरश्रृंगार फूल, पारिजात फूल, पारिजात फूल, हरसिंगार फूल, निक्टेंथिस आबर और ट्रिस्टिस के नाम से भी जाना जाता है। पारंपरिक चिकित्सा में पारिजात पौधे के विभिन्न हिस्सों, जिनमें इसके फूल, पत्ते और छाल शामिल हैं, का उपयोग उनके संभावित स्वास्थ्य लाभों के लिए किया गया है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, सूजन रोधी गुण। पारिजात के फूलों में ऐसे यौगिक होते हैं जिनमें सूजन रोधी गुण होते हैं। ये गुण शरीर में सूजन को कम करने में मदद कर सकते हैं, जो विभिन्न सूजन स्थितियों के लिए फायदेमंद हो सकते हैं। दो, एनाल्जेसिक यानी कि दर्द निवारक प्रभाव। पारंपरिक चिकित्सा में पारिजात के फूलों का उपयोग दर्द से राहत के लिए एक प्राकृतिक उपचार के रूप में किया गया है। वे सिरदर्द, गठिया और मांसपेशियों में दर्द जैसी स्थितियों से राहत दे सकते हैं। तीन, बुखार में कमी। पारिजात के फूलों का उपयोग कभी-कभी बुखार को कम करने और बुखार से संबंधित लक्षणों को कम करने के लिए किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि इनमें ज्वरनाशक गुण होते हैं। चार, श्वसन स्वास्थ्य। पारिजात के फूलों का उपयोग पारंपरिक रूप से खांसी, सर्दी और अस्थमा जैसी श्वसन समस्याओं के प्रबंधन के लिए किया जाता है। वे लक्षणों से राहत देने और श्वसन क्रिया में सुधार करने में मदद कर सकते हैं। पाँच, त्वचा की देखभाल। त्वचा के स्वास्थ्य में सुधार की क्षमता के कारण पारिजात के फूलों का उपयोग विभिन्न त्वचा देखभाल उत्पादों में किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि इनमें एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो त्वचा को क्षति और समय से पहले बूढ़ा होने से बचाने में मदद कर सकते हैं। छह, त्वचा के लिए सूजन रोधी। मुहासे और चकत्ते जैसी त्वचा स्थितियों में सूजन को कम करने के लिए कभी-कभी पारिजात के फूल का पेस्ट या तेल शीर्ष पर लगाया जाता है। सात, सुगंधित गुण। पारिजात के फूलों का उपयोग आमतौर पर सुगंधित माला, इत्र और आवश्यक तेल बनाने के लिए किया जाता है। यह मनभावन सुगंध अपने मूड बढ़ाने और उत्साह बढ़ाने वाले गुणों के लिए जानी जाती है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।